दोस्तों क्या आप भी उन जिग्यासू लोगों में से हैं जो किसी कमाल के एंजिनिरिंग मावल को देखकर ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि एंजिनियर्ज और साइंटिस्ट ने ये मुम्खिन कैसे कर दिखाया अगर हाँ तो पानी पर बने ये शांदार पुल तो आपका ध्यान पक्का ही खीचते होंगे कभी नदी पर तो कभी समुंदर के बीच कैसे सैकडो चैलेंजिस से पार पाकर इन नायाव विशालकाय पुलों को बनाया जाता है जानेंगे मिलकर आज की इस खास वीडियो में नमस्कार और स्वागत है आपका तम मिस्टिका लैंड पर एक बार फिर दोस्तों हम सब ये तो जानते ही है कि पानी पर बने ये पुल हमारी जीवन का एक एहम हिसा है क्योंकि अगर ये ब्रिज ना होते तो शायद कई गाओं कश्बे और शहर एक दूसरे से कटे ही रहते इन ब्रिजिस की मदद से हम पानी के उपर से निकल कर अपना समय और इंगन दोनों ही बचा लेते हैं लिकिन इतना काम आने के अलावा दुनिया भर में चलती नदी पर बने ऐसे कई ब्रिजिस हैं जो मशूर है कुछ अपनी एंजिनीरिंग के लिए तो कुछ उनके आकार और कुछ अपनी historical importance के चलते एंजिनीरिंग डिजाइन के आदार पर पानी पर बनने वाले ये पुल कई तरह के हो सकते हैं किसी भी ब्रिज का निर्मा जगा के आदार पर किया जाता है एक प्रकार का ब्रिज सबी जगा बनाना संभव नहीं इसलिए ब्रिज भी जगा के आदार पर ही बनाय जाते हैं बीम ब्रिज, सस्पेंशन ब्रिज, आर्च ब्रिज आधी ये कुछ टाइप्स हैं पानी पर बनने वाले इन पुलों के कोई भी पुल तब तक बार सेहन कर सकता है जब तक उस पर पढ़ने वाला भार डारेक्ट या फिर इन डारेक्ट तरीके से जमीन में ट्रांसफर होता रहे एक ब्रिज पर लाखो टन का बार हो सकता है लिकिन वे फिर भी मस्बूती से खड़ा रहता है क्योंकि सारा बार खंबो पर टिका होता है और खंबो से होता हुआ जमीन में चला जाता है जिससे ब्रिज को कोई नुकसान नहीं होता लिकिन दोस्तों पानी पर बनने वाले किसी भी ब्रिज की सबसे बड़ी चुनोतियों में उसकी foundation बनाना ही होता है और पानी जितना गहरा हो ये challenge भी उतना ही बड़ा होता है foundation मजबूत होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि आखिर ये pillars ही तो होते हैं जिनके दम पर इस bridge को स्थिर रखा जाता है तो कैसे की जाती है इस foundation को बनाने की शुरुआत आईए समझते हैं तेज बहाव वाले नदियों के उपर pillar खड़ा करने के लिए engineer सबसे पहले एक structure बनाते हैं और उसको बनाते समय पानी की अधिक्तम और नियूनतम गहराई पानी के बहाव की गती पानी के नीचे की मिट्टी पुल का भाल पुल पर चलने वाले वहनों का बाम आदी भारीज से बारीज चीजों का हिसाब रखा जाता है इसके बाद पुल की नीव का प्रकार तै किया जाता है जिसके हिसाब से नीव बनाई जाती है इस नीव को कॉफर डैम कहते हैं पिलर बनाने के तरीके के हिसाब से कभी कॉफर डैम का structure सरकल में होता है तो कभी square में अब सवाल ये है कि आखिर ये कॉफर डैम बनता कैसे है कॉफर डैम को बनाने के लिए स्टील के लंबे लंबे pieces एक structure पर fit किये जाते हैं जिसमें इन्हें सरकल या फिर एक square shape दी जाती है और जब ये बनकर तयार हो जाते हैं तब इन्हें पानी के अंदर डाल दिया जाता है जिस वज़े से यहां पर एक सूखी खाली जगा बन जाती है इसी सूखी खाली जगा पर फिर pillar बनाने का काम शुरू किया जाता है जहां कई सारे worker लग कर इस जगा पिलर बनाते हैं हालांकि हर जगा इस तरह से काम नहीं किया जा सकता अगर पानी बहुत गहरा हो तो ज्या किया जाता है जैसे बोर्वेल बनाते समय करते हैं फिर उस बोर्वेल में स्टील या फिर लोहे के मूटे पाइप डाले जाते हैं फिर पाइप के अंदर का सारा पानी बाहर निकाला जाता है जिसके बाद उस पाइप में सिमेंट और कॉंक्रीट का मिक्स्चर बरा जाता है ज जब दो खंबे बनकर तयार हो जाते हैं तब सबसे पहले बड़ी-बड़ी मशीनों के द्वारा बड़े-बड़े उन खंबों को जोड़ा जाता है और ये सिमेंट कॉंक्रीट के ब्लॉक किसी दूसरी जगा पर तयार होते हैं। ब्रिज का आदा काम बाहर कार खाने में किया जाता है और आदा काम समुंद्र या नदी जहां पर पुल बनाया जा रहा हो वहां। या फिर जहाज की मदद से इन्हें एक जगा से दूसरी जगा ले जाया जाता है जिसके बाद इन्हें रोटेट करके पानी के अंदर डाल लिया जाता है। दोस्तो इस पूरी प्रक्रिया में काफी समय लगता है और ये काम थोड़ा खतरनाक भी होता है। लेकिन दोस्तो जितने भी लोग इस तरह के काम में लगे होते हैं वो काफी प्रोफेशनल होते हैं। चाहे वो वरकर हों या फिर एंजीनियर्स सभी को इन कामों का काफी अनुभव होता है। जिसके बाद ही उन्हें ऐसे जटिल प्रोजेक्ट्स पर काम करने के लिए बेजा जाता है। क्योंकि अगर ये ब्रिज किसी नौसिखिये द्वारा बनाए जाएं तो उसका खामियाजा कई लोगों की मौद से बुगतना पड़ सकता है। अब हमारे अपने ही देश के मुंबई शहर में स्तित वांदरा वरली सीलिंग को ही ले लीजिए। इस 5.6 किलोमीटर लंबे स्टील के स्ट्रक्चर को एंजिनिरिंग का बहतरी नमूना कहा जाता है। लेकिन पानी के उपर इसे बनाना आसान नहीं था। ये एक बहुत ही लंबा और चुनौती बड़ा सफर था जिसे 11 सालों की अतक महनत और लगवग पौने 2 लाग करोड के खर्च के बाद हमारे एंजिनिर्स ने पूरा कर दिखाया। तो दोस्तों अब तक तो आप समझ ही चुके होंगे कि इस तरह के ब्रिज बनाने में इतने पैसे क्यों खर्च होते हैं। ऐसे में ब्रिज बनाने में खर्च के साथ साथ काफी समय भी लग जाता है। लेकिन इसके बावजूद भी कई बार ब्रिज फेल हो जाते हैं। इस चीज से बचने के लिए प्रॉपर तरीके से ब्रिज बनाना बहुत जरूरी होता है। और ऐसे में वो सबी एतियात बरते जाते हैं जो जरूरी हों। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपने पानी पर बनने वाले इन ब्रिजिस के बारे में कुछ नया और इंटरस्टिंग तो जरूर जाना होगा। इसलिए इस वीडियो को खुद तक सीमीत न रखें। और शेर करें इस अद्बुत नॉलेज को अपने दूस्तों और रिष्टेदारों के साथ। साथ ही अगर आप हमारी ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें The Mystical Land यूट्यूब चैनल और लाइक करें हमारे फेस्बुक पेज को भी। क्योंकि इंटरस्टिंग वीडियो का ये दौर यहीं खत्मन नहीं होता। मिलेंगे फिर एक बार एक नई वीडियो में। फिलहाल आज के लिए इतना ही। अब इजाज़त दें।